हेलो दोस्तों, welcome to foodies by Neha. आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक बहुत ही नए तरीके का नाश्ता, जो ना आपने इससे पहले कभी खाया होगा ना बनाया होगा। आप देख ही सकते हैं कितना सुंदर बन के तैयार होता है। तो आप इसे पार्टी में, किटी पार्टी, जब भी चाहें बना सकते हैं। बहुत आसान है और घर की बेसिक सामग्री से मैंने इसे बनाकर तैयार किया है। आवाज़ आप सुन ही सकते हैं, बहुत ही खस्ता बन के तैयार होता है। तो इस रेसिपी के लिए आपको वीडियो को पूरा देखना होगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक बड़ा सा बोल लिया है। सबसे पहले हम आटा गूँथ के तैयार करेंगे। तो यहाँ मैंने लिया एक कप मैदा, जिसको मैंने पहले से छान लिया था, और एक ही कप इस पर मैं गेहूँ का आटा मिला रही हूँ। तो आप इस नाश्ते को पूरा मैदे या आटे से भी बना सकते हैं, पर यहाँ मैं मिक्स करके बना रही हूँ। एक चम्मच मैंने अजवाइन को इस तरह से हाथ से क्रश करके डाल दिया है। साथ साथ मैं इसमें आधा चम्मच इतना नमक डाल रही हूँ और इसमें हम डालेंगे तीन चम्मच इतना तो रिफाइंड ऑयल जो भी आप यूज़ करते हैं वो डाल दें। आप घी से भी मोइन दे सकते हैं। और अब इसको हमें अच्छे से हाथों से मिक्स करना है। तो बेसिकली हम यहाँ पे जो मोइन लगाते हैं ना, जिससे हम कोई भी नाश्ता बनाते हैं वो खस्ता बनता है, हाथ से जब आप इसको इस तरह से मुट्ठी बनाए ना तो ये शेप होल्ड कर ले, इस तरीके का होना चाहिए। तो यहाँ हम थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करते जाएंगे और आटा गूँथ कर तैयार करेंगे। तो जिस तरह का आटा पराठे के लिए यूज़ करते हैं ना दोस्तों, ना बहुत ज़्यादा टाइट होता है ना बहुत ज़्यादा लूज़ होता है, बस उसी तरीके का आटा में गूँथ कर तैयार करना है। तो पानी एकदम से ना डालें, थोड़ा थोड़ा डालते जाएँ और आटा गूँथते जाएँ इस तरीके से। अब यहाँ पे हम आटे को दो मिनट के लिए अच्छे से नीट कर लेंगे। देखिए, और ये आटा गूँथ कर तैयार हो चुका है। इसको अभी हम रेस्ट के लिए रखेंगे। तो यहाँ मैं थोड़ा सा इसके ऊपर हाथों में इस तरह से देखिए तेल लगा देते हैं, जिस ऊपर से, जिससे कि ये ऊपर से इसकी जो पपड़ी जैसी जम जाती है बस वैसे ना हो। और ढककर रख देंगे, तब तक हम इसके लिए फिलिंग बना लेंगे। फिलिंग बनाने के लिए यहाँ मैंने कढ़ाई ली है और उसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच तेल। जब तेल गर्म हो जाए दोस्तों तो उसमें मैं डालूँगी आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच डाल रही हूँ यहाँ पे मैं राई और आधा चम्मच ही मैं यहाँ पे डाल रही हूँ सौंफ। तो इस तरह के नाश्ते में ना सौंफ का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, तो आप स्किप ना करें। और यहाँ पर एक चुटकी मैंने हींग डाली है और स्लो फ्लेम पर हम मसालों को अच्छे से भून लेंगे इस तरीके से। तो यहाँ मसाले भून गए हैं और इसमें मैं डाल रही हूँ एक चम्मच कुटा हुआ अदरक और हरी मिर्च और इसको भी हम एक मिनट के लिए भून लेंगे। अच्छे से भुने स्लो फ्लेम पर। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ कुछ सूखे मसाले। तो एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने यहाँ हल्दी डाला है और आधा चम्मच ही मैंने गरम मसाला डाला है और आधा चम्मच ही आमचूर पाउडर। सभी मसालों को एक से दो मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर पका लेंगे। अब आप सोचो आमचूर मैंने इस स्टेज पर डाला है, कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, क्योंकि यहाँ हम उबले हुए आलू का यूज़ करेंगे तो हमें यहाँ कुछ ऐसा पकाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ मैंने उबले हुए मटर डाले हैं, ये तीन चार चम्मच इतने मटर हैं। तो मटर को मसाले के साथ अच्छे से हम कोट कर लेंगे। और अब इसमें हम डालेंगे उबले हुए आलू। तो मैं दो मीडियम साइज़ के आलू को मैंने छील लिया है।
और इसमें डाल दिया है आलू को। अब यहाँ पे डालेंगे आधा चम्मच इतना नमक, ये स्वाद अनुसार। और अच्छे से हमें इस तरह से आलू को मैश करते हुए मसाले के साथ मिक्स करना है। तो आलू के बड़े चंक्स नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। तो आलू और मटर थोड़ा सा इस तरह से दबाते हुए हम इसका एक मसाला तैयार कर लेंगे। मसाला बन के तैयार है और अभी मैं इसमें डाल रही हूँ बारीक कटा हुआ हरा धनिया। एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाले को। तो यहाँ बहुत टेस्टी सी फिलिंग बन के तैयार है। तो फ्लेम को ऑफ कर दें और इसको हम कभी ठंडा होने देंगे, तब तक हम आटे को चेक कर लेते हैं। तो ये रहा आटा, आपको मैं हाथ में उठा के दिखाती हूँ, देखिए कितना सॉफ्ट है ये। तो अभी इसको हमें दो मिनट और मसलना है। तो मैं इसको चकले पे ले लूँगी और इसको अच्छी तरह से नीट करेंगे, क्योंकि जब हम मैदा ऐड करते हैं दोस्तों तो बेलते समय वो सिकुड़ने लगता है, लेकिन अगर आप अच्छे से आटे को मसल लेंगे तो फिर आपको बेलने के समय कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ मैंने दो मिनट तक अच्छे से मसल लिया था और इसके दो पीस कर लिए आटे के, एक मैंने ढक के रख दिया है और दूसरे को हम इस तरह से रोल कर लेंगे देखिए हाथों से। और भी हम इसकी छोटी साइज़ की लोइयाँ कट कर लेंगे, जितना हम पूड़ी के लिए बनाते हैं ना बस उसी साइज़ का। तो आप चाकू से इस तरह से कट कर लें इक्वल साइज़। और हम कटी हुई लोइयों को इस तरह से हाथों के बीच में रखकर इसकी इस तरह से देखिए पेड़े बना लेंगे। यहाँ मैंने सभी बना लिए हैं और थोड़ा सा सूखा मैदा मैंने लिया है चकले पर, और जो बाकी लोइयाँ हैं इनको भी हम ढक कर रख देंगे और इसको हम बेलेंगे। देखिए तो इसको आप बिल्कुल गोल बेलना है इसको। अगर आप गोल में बेलने में दिक्कत हो तो एक बड़ी सी पूड़ी बेल लें और फिर उसको आप छोटे किसी भी ग्लास से कट कर सकते हैं या कटोरी से। तो देखिए पूड़ी जितना मैंने इसको बेल लिया है और इसकी थिकनेस आप चेक कर सकते हैं। तो मैं इसे एक और पूड़ी छोटा साइज़ का बनाकर तैयार कर लूँगी और दोनों को कोशिश करके सेम साइज़ का ही बेलें। तो अब हमने जो स्टफिंग बनाई थी ना दोस्तों, उसको हम एक पूड़ी के सेंटर में इस तरह से रख देंगे। तो एक चम्मच जितनी फिलिंग आराम से बन जाएगी। और साइड में जो है यहाँ पर हम पानी लगा लेंगे हल्का सा। आप पानी को फिंगर से इस तरह से भी लगा सकते हैं। और दूसरी जो हमने पूड़ी बनाई थी उसको इसके ऊपर हम रख देंगे। तो आप इसमें स्लरी जो बनाते हैं ना मैदे की और पानी की, वो लगाने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही अच्छे तरीके से सील हो जाता है, बिल्कुल परेशानी नहीं होगी। देखिए, और आप इस तरह के स्पून जो आते हैं ना मैं कंटेनर में, उसको रख के इसको सेंटर में हम अच्छे से सील कर देंगे। और फिर कोई आपके सभी के घरों में इस तरह से कांटा मिल जाता है, इसे फोक भी कहते हैं, इससे हम इस तरह से डिज़ाइन बना लेंगे। देखिए तो पहले हम चारों डायरेक्शन में बना लेंगे और फिर इसके साइड्स में बनाएंगे। इसे जो हम इसकी पेटल्स बनाएंगे या लीफ बनाएंगे वो बिल्कुल इक्वल बनेंगी। तो अब देखिए इस तरह से हम इसको कट कर देंगे। तो डिज़ाइंस के बीच में जो छोटा सा गैप दिख रहा है आपको, बस यहाँ पर हम इसको इस तरह से कट लगा देंगे। देखिए तो अभी मैंने पूरा कट लगा दिया है। अब आपको थोड़ा सा पानी इस तरह फिंगर पे लेके आपको ऊपर वाले पोर्शन पे हल्के से लगाना है, क्योंकि इसके ऊपर हम इसकी पत्तियाँ जो है ना पेटल्स, उसको हम स्टिक करेंगे। तो आपको एक पत्ती को हल्के हाथों से स्टिक करना है, फिर एक छोड़कर फिर वापस एक करना है। तो ऑल्टरनेट हम करेंगे। देखिए इस तरीके से हल्के हाथों से प्रेस करना है दोस्तों, बहुत ज़्यादा नहीं दबाना है।
देखिए, अब हम इसके ऊपर जो बची हुई हैं उसको इस तरह से ओवरलैप करेंगे तो एक फ्लावर जैसा आप समझिए शेप बन जाएगा। तो थोड़ा हल्के हाथों से दबाएं। देखिए ये बन के तैयार हो गया है। और आपको नीचे बॉटम वाले एरिया से हल्का सा इस तरह से प्रेस करना है तो ऑटोमेटिक जो पेटल्स है वो हल्के से ओपन हो जाएंगे और देखने में बहुत ही सुंदर बन के तैयार होगा। देख सकते हैं कितना सुंदर फ्लावर बन के तैयार हुआ है। इसको साइड में रखेंगे। तो यहाँ मैंने दो पूड़ियाँ ऑलरेडी बेली थी, एक के बीच में मैंने स्टफिंग रखा है, साइड से पानी भी लगा दिया था। अगेन इसको हम देखिए दूसरी वाली पूड़ी को ऊपर रख के हाथों से इस तरह से दबाएंगे। स्पून से हम इसको देखिए इस तरह से सील कर देंगे सेंटर में, जिससे फिलिंग बाहर नहीं निकलेगी और शेप जो है वो बिल्कुल परफेक्ट आएगा। और मैंने फोक से देखिए डिज़ाइन भी बना ली थी। तो अगेन इस तरह से देखिए आप इसको चाकू की मदद से इसके साइज में इस तरह से पेटल्स भी या पत्तियाँ बना लें। ऊपर थोड़ा सा फिंगर से इस तरह से पानी लगा दें और अगेन सेम प्रोसेस हल्के हाथों से हम एक छोड़कर एक जो इसकी पत्तियां हैं उसको इस तरह से ऊपर के साइड प्रेस करेंगे। देखिए, और जो बची हुई है इसको ओवरलैप करेंगे, मतलब ऊपर से एक और अच्छे से पत्तियां लगा देंगे। तो इससे जो फूल है ये बहुत सुंदर सा बनके तैयार होता है और ये इतना आसान है दोस्तों कि बच्चे भी बनाकर तैयार कर सकते हैं ये। तो बहुत हो गया पुराने तरह का नाश्ता, कुछ नया बनाना हो इस न्यू ईयर पे या कभी भी पार्टीज़ के लिए तो ये बहुत बढ़िया रेसिपी है। देखिए एक और बनके तैयार हो गया है। इस तरह से मैं बाकी और बना लूँगी। और अब हम इनको डीप फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ तेल गरम करने के लिए रखा था। तो आप इसको बिल्कुल जैसे हम समोसा सेकते हैं ना कम गरम तेल में, बस उसी तरह से हम इसको फ्राई करेंगे। तो एक एक करके मैंने जितने भी बनाए हैं नाश्ते इसको मैं डाल दूँगी और इसको हम बिल्कुल स्लो फ्लेम पर सेकेंगे दोस्तों। तो एक बार जब दो मिनट हो जाए सेके तब इसको हम पलट देंगे। तो देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ये। और तेल में जाते से जो पेटल्स हैं वो ऑटोमेटिकली हल्के से ओपन हो जाते हैं, तो बहुत ही खिला हुआ फूल जैसा बन के दिखता है ये। तो यहाँ नाश्ते को हमें स्लो फ्लेम पर सेकना है, दोनों साइड अच्छे से क्रिस्पी होने तक। तो देखिए सेक के तैयार हो गया है। और इसी तरह से मैं बाकी पूरा नाश्ता बनाकर तैयार कर लूँगी। तो आप इस रेसिपी को दोस्तों ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपके फैमिली फ्रेंड्स में सभी को बहुत पसंद आएगा। बहुत ही यूनिक नाश्ता है। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो आज का, तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें दोस्तों और बेल आइकन दबा दें जिससे आगे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलूंगी बहुत जल्द एक नई वीडियो के साथ। Till then bye bye and take care.